और एक बहुती दुखद मामला सामने आ रहा है बिहार के वैशाली से जहाँ पर करंट लगने से नौ कावणियों की मौत हो गई है हाई टेंशन वायर की चपेट में आने से यह हाथसा हुआ है नौ लोगों की जिन्दा जुलसने से मौत हो गई है गंगर जल लेने पहले जा घाट ये सभी लोग जा रहे थे करंट लगने से डीडिये ट्रॉली में आग लग गई बिजली विभाग पर लापरवाही कारोप लगा है और द्योगिक खानक शित्र के सुल्तानपुर में यह हाथसा हुआ है बड़ी खबर बिहार के वैशाली में जहां पर बड़ा हाथसा हुआ है करंट लगने से नौ कावडियों की मौत हो गई है हाई टेंशन बायर की चपेट में आने से यह हाथसा होना बताया जा रहा है सब्सक्राइब करेंगे भाजीपूर से बड़ी खबर है जल लेने के लिए जा रहा है उनकी मौत हो गई करेंट 11 तार जो है वह डिजे ट्रोली में सट गया और उस पर सवार लगभग 10-11 लोग ती जिसमें से नौ लोग जिन्दा जूलस कर मर गया है जिसमें सबसे यह दुखत बाती है कि सब जो है के लिए यहां पर लाए गया है और पुरी प्रसासन और पुलिस जो है यहां पर मौजूद है आप देख सकते हैं कि किस तरह के हाला थे यहां पर आदसे के सिकार हुए है तो नौ लोग के मौत की पूस्टी हुई है और सभी लोग जो थे वह डिये ट्रॉली से लेकर जा रहा है थे आपको मैं बता दूं कि जल लेने के लिए पहले जाग हार जाते वहां से फिर जल लेने के बाद जो है वह कल सोंबारी है तीसरी सोंबार है और कुछ लोग भाए लिए जो भी उचित करवाई है हम लोग करवा रहा है और जिला परशासन जो है जो है जो भी मुआब जावा उनलों को मिलेगा जीजे ट्रॉली में से क्रेंट आगा हाथसा कैसे हुए तो जीजे बना हुआ था और 11,000 का क्रेंट बितार में सुट जान गई है और 9 लोग के घर में जो है वो को हराम मचा हुए तो आप समझ सकते हैं कि यह बहुत बड़ी घटना और बड़ी खबर जो है वो बैसाली से सामने आई है प्रपुल कुमार नियुजेटीन आजिपूर इंदौर नगनिगम डिजिटल क्रांती के और कदम बढ़ा रहा है शेहर की सभी स्ट्रीट लाइट को अब सॉफ्ट वियर की मदद से समय पर ओन आफ करने की तयारी हो रही है पाइलेट प्रुजेक्ट के तौर पर शेहर के 800 स्ट्रीट लाइट पर आज से प्रयोक आते हैं और इसी परिशानी और बिल की बोच को कम करने के लिए यहां पाइलेट प्रुजेक्ट शुरू किया जा रहा है स्ट्रीट लाइट की ओनलाइन सुविधा शुरू होने के बाद अग नगनिगम सालाना 24 करो रुपए बिजली के बिल में बचत करेगा और संबदात के महापोर फुर्समित्र भारगों बने हुए हैं उसके आद वो अलग-अलग टिक्नोलोजी पर काम कर रहे हैं अलग-अलग जो बिदेश के लोग टेकनिक अबनाते हैं जो हमारे बड़े महानगर हैं जहां पर नहीं आजनीक चीजों का इस्तमाल होता है उन नवाचार को करते हैं अभी तक उन्होंने देखा कि लगातार बिजली का बिज जो है नंगर निगम पर अत्रिक तबार बोश डालता है उन्होंने का कि बेवज़ा जो चलती है उसके बिजली बिल क्यों बनना अब नए टेकनोलोजी का इस्तमाल किया जाएगा और इसमें यह पुरी तर कि सुर्वात हो रही है बिल्कुल आप मितलिश आप लगता जुड़े रही है बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारे के लिए इंदोर के पुलिस कमिशनर में रोते गिरगडाते थाना प्रभारी का वीडियो सामयाया है जिसमें ती आई के द्वारा प्रांसफर को लेक अपराद में पेश होने के लिए बेसबॉल के साथ पहुंचा था बदमाशों ने एक रील बनाकर वाइरल भी कर दिया बताया जा रहा है कि बदमाश कॉंग्रेस के नगर निगम नेता प्रजेपक्षी चिंटू चौकसे का ग्राइवर है बस यहीं से राजनीती शुरू ही भाजबा की नेता जैसिंग ठाकूर अपने समर्थकों के साथ ठाने पहुंचे और हंगामा शुरू कर दिया बड़ी संक्या में महिनाएं भी मौजूद रहें दवाब से परिशान ठानव प्रभारी पील शर्मा रोनी लगयो और बोले आप बेवज़े हंगामा कर रहे हैं मैंने कारवाई की हैं मेरा ट्रांसफर करवादो या मुझे गोली मार दो और संबादाता मितलेश गुपता जुर्गे मितलेश इतना जादा परिशान हो गए टी आई कि उनको रोना आ गया उनके आसू निकल पड़ी दिख ये इसलिए हमने कहा भी कि पुलिस कमिशनिर सिस्टम में फेबत लाचार नजर आ रहे हैं खुद थाना परवारी हैं और उन्हें आखिरकार परसान होकर भाजबा नेता जो वापर पहुचे थे जो समर्टक हैं उनके दवाओं में उन्हों ये कहा कि मेरा ट्रांसफर नेता परती पर चिंटू चोकसे का ड्राइबर है जिसने कुछ लोगों साथ जब एफाई अदर्ज हुई उससे सिरेंडर करने के लिए थाने बुलाया गया तो वह थाने पहुचता है और जिस बेस वाल से उचने पिटाई की थी उस बेस वाल बैट को भी अपने साथ लेक पर फिर वीडियो बना रहा है गुंडा कर रहा है कारवाई क्या की जा रही है तो थाना प्रबारी ने कहा कि कारवाई उसके खिलाब पहले की थी उसने जो रील बनाया गया उसके लिए वो कान पकड़ के माफी भी मांग चुका है उसे और सलाकों के पीछे बेजा जा जु जाते समझाते बेबस हो गए थाना प्रबारी लाचार हो गए और जब उन्हें कुछ समझ भी नहीं को कैसे रोगुत उन्हों साफ साफ के दिया कि बिल्कुल वो परेशान हो गए काफी मितले शुक्री आपकर तमाम जानकारी के लिए और एक बार सुने भी वहां पर मौजू कि नंदर चाओ दंदर चलो और गोज धाने में चलो चलो शेलो आप अंदर अब आ चैनुल को इड़ि आपकर अज संद्धाना जा एक ने आपकर शेलो आंलेमे जाल। आडी अधर चलो नांतर आप अंधर जालुन घंपाची आरे नुро हो NaNoon खबर कोर्बा से जहां नदी में दो बच्चे ग्रामेड ने बचाई बच्चों की जान सूरजपुर से मा को तलाशते हुए कोर्बा पहुंचे थे बच्चे पुलिस ने बच्चों के परिजनों के तलाश शुरू कर दी है पुलिस ने बच्चों को उनके परिजनों को सौंप दिया है बड़ी खबर आपको दे रहे कोर्बा से जहां बंदादी में दो मासूम बच्चे बह गए ग्रामेडों ने बचाई बच्चों की जान सूरजपुर से मा को तलाशते हुए कोर्बा ये बच्चे पहुंचे हुए पुलिस ने बच्चों के परिजनों की तलाशी रुखरती है। और इसी के साथ इस बुलिटियन में इतना ही नमस्कार